गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम इस वीडियो में अमरावती स्तूप के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो आप सभी लोगों का हमारे YouTube channel IndiaOldDays में स्वागत है और आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप हमारे YouTube channel IndiaOldDays को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन दबाएँ ताकि आपको नए नोटिफिकेशन मिले और परीक्षा से संबंधित महत्वपूर्ण सामग्री सामग्री प्राप्त हो सके। ठीक है, तो देखिएगा, पढ़ते हैं अमरावती स्तूप कहाँ स्थित है। ठीक है, देखिएगा, सबसे पहले मैं आपको बताऊंगी स्तूप किसे कहते हैं। स्तूप का शाब्दिक अर्थ है किसी वस्तु का ढेर। स्तूप का विकास ही संभवतः मिट्टी के ऐसे चबूतरे से हुआ जिसका निर्माण मृतक की चिता के ऊपर अथवा मृतक की चुनी हुई अस्थियों के रखने के लिए किया जाता था। ठीक है, गौतम बुद्ध के जीवन की प्रमुख घटनाओं, जन्म, सम्बोधि, धर्मचक्र प्रवर्तन तथा निर्वाण से संबंधित स्थानों पर भी स्तूपों का निर्माण हुआ। स्तूप के चार भेद हैं। कौन कौन से चार भेद? शारीरिक स्तूप, पारिभोगिक स्तूप, उद्देशिका स्तूप और पूजार्थक स्तूप। स्तूप एक गुंबदाकार भवन होता था जो बुद्ध से संबंधित सामग्री या स्मारक के रूप में स्थापित किया जाता था। ठीक है, अब देखिएगा प्रमुख स्तूप कौन कौन से हैं। तो प्रमुख स्तूप है अमरावती स्तूप, नागार्जुनीकोंडा स्तूप, धामेक स्तूप और सांची का स्तूप। इन सभी स्तूपों के बारे में हम पर्टिकुलर एक एक स्तूप के बारे में आपको बताएंगे। तो सबसे पहले है अमरावती स्तूप। ठीक है, आगे के वीडियोस में आपको नागार्जुन स्तूप, धामेक स्तूप, सांची का स्तूप, इनके बारे में भी जानकारी मिलेगी। ठीक है, तो अमरावती स्तूप, स्तूपों में अमरावती जो आंध्र प्रदेश के गुंटूर जिले में स्थित है का स्तूप सर्वाधिक प्रसिद्ध था। आंध्र प्रदेश में अमराराम का प्रसिद्ध शैव तीर्थ ही अमरावती नाम से प्रसिद्ध है। इसी को अमरेश्वर भी कहा जाता है। संप्रति इसकी स्थिति गुंटूर जिले के कृष्णा नदी तट पर तट पर है। बस्ती से लगभग 18 मील दक्षिण दिशा में महान बौद्ध स्तूप था। लेखों में अमरावती का प्राचीन नाम धान्यकटक मिलता है। ऐसा प्रतीत होता है कि मौर्य शासक अशोक ने अन्य स्थानों के समान यहाँ भी एक स्तूप का निर्माण करवाया था। तो मौर्य शासक अशोक के बारे में हम काफ़ी कुछ पहले वाले वीडियोज में पढ़ चुके हैं, तो प्लेलिस्ट में अशोक मौर्य को आप अच्छे से पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं। सातवाहन काल में यहाँ महास्तूप का निर्माण करवाया गया। इसे महाचैत्य अर्थात महाचैत्य कहा गया है। पुलुमावी के समय में स्तूप का जीर्णोद्धार हुआ तथा इसे कलाकृतियों से सजाया गया है। संभवतः चारों ओर पाषाण वेदिका भी इसी समय बनाई गई। दुर्भाग्यवश अब यह स्तूप अपने मूल स्थान से नष्ट हो गया है तथा इसके अवशेष कलकत्ता, मद्रास एवं लंदन के संग्रहालयों में सुरक्षित हैं।
सर्वप्रथम सत्रह सौ सत्तानवे ईस्वी में मैकेंजी को इस स्तूप का पता चला था। उन्होंने यहाँ से प्राप्त शिलापट्टों तथा मूर्तियों के सुंदर रेखाचित्र तैयार किए थे। 1840 ईस्वी में इलियट द्वारा स्तूप के एक भाग की खुदाई करवाई गई, जिसमें कई मूर्तियाँ प्राप्त हुई। अमरावती स्तूप के शिलापट्टों पर उत्कीर्ण लेखों के आधार पर इसके वास्तु के विषय में कुछ अंदाजा लगाया जा सकता है। स्तूप के चारों ओर की वेदिका या विष्टनी काफी लंबी थी, जिसमें उष्णीय फूलों से उत्कीर्ण सूचियां तथा चार तोरण द्वार एवं स्तंभ लगे थे। प्रत्येक तोरण द्वार के पीछे स्तूप के आधार से निकलता हुआ एक चबूतरा था, जिसे आयक या पूज्य कहा जाता है। इस पर पाँच आयक स्तंभ लगाए जाते थे। आयकों का उद्देश्य स्तंभ को आधार प्रदान करना था। आयक स्तूप के आधार से लगभग 20 फीट की ऊंचाई पर बनाए गए थे। प्रत्येक आयक के अगल बगल सीढ़ियां बनाई जाती थी, जिनसे होकर प्रदक्षिणा पथ तक पहुंचा जाता था। स्तंभों से स्तूप अलंकारिक लगता है, लगता था तथा ये संपूर्ण संरचना को सुदृढ़ आधार प्रदान करते थे। आयक मंचों का निर्माण आंध्र स्तूपों की अपनी विशिष्टता थी। स्तूप की न केवल वेदिका तथा प्रदक्षिणा पथ अपितु अपितु गुंबद भी संगमरमर की पट्टियाओं से जुड़ा से जड़ा गया था। गुंबद के शीर्ष पर एक मंजूषा थी, जिसके ऊपर लोहा छत्र लगा था। अनुमान किया जाता है कि स्तूप का स्तूप का आधार काफी बड़े आकार का रहा होगा। संभवतः उसका व्यास एक सौ बासठ फीट था तथा वेदिका का घेरा 800 फीट था। इसमें 9 फीट ऊंचे 136 स्तंभ तथा पौने तीन फीट ऊंची 348 सूचियां लगी थी। सभी के ऊपर कलापूर्ण नक्काशी की गई थी। सबसे ऊपर भाग पर छत्र युक्त हर्मिका थी। द्वार की वेदिका पर चार सिंहों की मूर्तियां हैं। दो सिंह भीतर भाग में आमने सामने मुंह किए गए हुए तथा बाहर की ओर स्तंभों के दो सिंह सामने मुंह किए हुए उकेरे गए हैं। निश्चयतः अपनी पूर्णता में यह स्तूप उच्च धार्मिक आदर्शों तथा अत्यंत विकसित कलात्मक भावना पर आधारित स्थापत्य कला की ओजपूर्ण शैली का प्रतिनिधित्व करता है। अमरावती स्तूप के प्रत्येक अंग पर व्यापक कलात्मक अलंकरण मिलते हैं। कलाविदों ने उत्कीर्ण शिल्प को चार भिन्न भिन्न कालों से संबद्ध किया है, जो निम्नलिखित हैं। प्रथम काल, द्वितीय काल, तृतीय काल। प्रथम काल वह ईसा पूर्व 200 से ईसा पूर्व 100 तक। इस समय अर्ध स्तंभ स्तंभ शीर्ष पर विभिन्न प्राणियों एवं बुद्ध के प्रतीकों आदि का अंकन किया गया। अभी तक बुद्ध की मूर्ति गढ़ने की प्रथा प्रारंभ नहीं हुई थी, ठीक है। द्वितीय काल ईसा पूर्व सौ से सौ ईस्वी तक।
इस अवधि की शिल्पकारी पहले की अपेक्षा भव्य एवं सुंदर है। बुद्ध का अंकन प्रतीक तथा मूर्ति दोनों में मिलता है। महाभिनिष्क्रमण, मार विजय जैसे कुछ दृश्य इस पे उत्कीर्ण हैं। ठीक ठीक है। तृतीय काल 150 से 250 ईस्वी। यह सातवां नरेश पुलुमावी का काल है, जिसमें वास्तु तथा शिल्प दोनों दृष्टियों से स्तूप का अधिकतम संवर्धन किया गया। स्तंभों, सूचियों तथा उष्ण तथा उष्णियों उष्णीषों पर सुंदर शिल्प उत्कीर्ण हुए। स्तंभों के बाहर बाजुओं पर बीच में बड़ा कमल, ऊपर अर्धकमल उत्कीर्ण है तथा मध्य भाग में बुद्ध के जीवन की विविध घटनाएँ दिखाई गई हैं। छज्जे के भीतरी बाजू के स्तंभ, सूची आदि पर जातक ग्रंथों से ली गई विविध कथाएँ हैं। एक सूची पर उत्कीर्ण नलगिरी हाथी के दमन का दृश्य काफी प्रभावोत्पादक है। धर्मचक्र, पूजा आदि के दृश्य भी सुंदर हैं। चतुर्थ काल 200 से 250 ईस्वी। इस समय अमरावती ईक्ष्वाकुवंशी राजाओं के शासन में आ गया। इसी समय नागार्जुनीकोण्ड के स्तूप का भी निर्माण हुआ। अतः अमरावती शिल्प पर उसका प्रभाव पड़ा। पूर्ण स्तूप की आकृति वाले शिलापट्टों शिलापट चारों ओर लगा दिए गए तथा पहले के कुछ पुराने शिलापट निकालकर उनके पीछे की ओर स्तूप आदि की आकृतियां खोदकर उन्हें पुनः स्तूप के चारों ओर लगा दिया गया। शिल्पकारी का स्तर पहले जैसा रमणीय नहीं रह गया। मानव आकृतियां अधिक लंबी और छरहरे बदन की बनाई गई। इन्हें मोती मालाओं से लादा गया है। गोल घेरों में फूल पत्तियों पत्तियों की छोटी बेल बनाई गई है। झरोखों से झांकती हुई स्त्री पुरुषों के मुखड़े बनाए गए हैं। अलंकरण में पहले जैसी सुंदरता एवं सजीवता नहीं मिलती। ये चतुर्थ काल की बातें हैं। तो देखिएगा, इस प्रकार से हमने अमरावती स्तूप के बारे में जानकारी प्राप्त की और आगे के वीडियो में हम आपको नागार्जुनीकोंडा के स्तूप के बारे में भी बताएंगे। तो आप बने रहें हमारे YouTube channel IndiaOldDays पे।